नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं kingcrof.com। जी हाँ दोस्तों, एमपी से प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड से सब इंजीनियर ड्राफ्टमैन ग्रुप थ्री की ढेर सारी वैकेंसी निकली हुई है, वो भी एमपी से, मध्य प्रदेश से। टोटल पोस्ट की बात करूंगा तो बावन पोस्ट है। तो इस फॉर्म को हम कैसे भरेंगे, इसके important dates, link, website, registration, login, सारी इंपॉर्टेंट जो तथ्य हैं उस पर हम कैसे बात करेंगे, कहाँ से मिलेगा, तो उसके लिए आपको आना पड़ेगा kingcrof.com website पर, जिसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जहां पर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली इस वेबसाइट के ऊपर आप बहुत ही आसानी से आ जाएंगे और सारी इंफॉर्मेशन आप ले सकेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे हमें मोटिवेशन मिलेगा और आपको नई नई जॉब की नोटिफिकेशन। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस फॉर्म को भरने का जो बिगिनिंग डेट है, स्टार्टिंग डेट है, वो अट्ठाईस नौ दो हज़ार बीस से आप फॉर्म को भर सकते हैं। एक एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है वो बारह दस दो हज़ार बीस है। एप्लीकेशन की फीस की जो लास्ट डेट है वो बारह दस दो हज़ार बीस है। एप्लीकेशन करेक्शन डेट, मान लो कोई दिक्कत हो जाती है, कोई करेक्शन आप कोई गलत फॉर्म भर देते हैं कुछ भी, तो त्रुटि हो जाती है, तो आप सत्रह दस दो हज़ार बीस तक उसको आप क्लियर फॉर्म को कर सकते हैं। एग्जामिनेशन डेट नौ दस दिसंबर दो हज़ार बीस को होगा। एप्लीकेशन की फीस की बात करूँ तो जनरल और अदर स्टेट के लिए पाँच सौ साठ रुपये देना पड़ेगा, एस सी एस टी और ओबीसी वालों को तीन सौ दस रुपये देना पड़ेगा। और जो पैसे आप पे करेंगे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और नेट बैंकिंग के माध्यम से आप पैसे पे कर सकते हैं। एज की अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो एक एक दो हज़ार बीस से काउंट होगा, जिसमें मिनिमम एज अट्ठाईस और मैक्सिमम चालीस साल। एज में जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो M P P E B rule के अकॉर्डिंग आपको छूट मिल जाएगी। तो अगर अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ वैकेंसी डिटेल की, तो वैकेंसी डिटेल पे यहाँ पर बावन पोस्ट है और अगर यहाँ पर देखेंगे तो पोस्ट में सब इंजीनियर सिविल से है, जनरल के लिए पैंतीस, ओबीसी के लिए पाँच, एससी के लिए पाँच, एसटी के लिए सात, टोटल पोस्ट बावन है। अगर मैं योग्यता यानी एलिजिबिलिटी की मैं बात करता हूँ तो सिविल ड्राफ्टमैन में तीन वर्षीय इंजीनियरिंग डिप्लोमा यानी योग्यता ये आपके पास अनिवार्य है, होनी चाहिए। अब बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि इस फॉर्म को हम भरेंगे कैसे, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कहाँ से मिलेगी, लिंक में कहाँ से मिलेगा, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, तो उन सारी चीज़ों पर ये बात कर लेते हैं। तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये रही P E B dot M P dot G O V dot in. तो यहीं से मैंने सारा इन्फॉर्मेशन निकाला है, हालांकि इसका ऑनर मैं नहीं हूँ, यही है इसका ऑनर, सारा क्रेडिट इसी को जाती है, सारी इन्फॉर्मेशन भी मैंने यहीं से निकाली है। तो फॉर्म भरने के दो तरीके बताऊंगा, एक इस वेबसाइट के माध्यम से आपको बताऊंगा, दूसरा मैं यहाँ पर देखिए ये पूरा लिंक दिया हुआ है अप्लाई नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट की, जहां पर रजिस्ट्रेशन, लॉगिन और डाउनलोड नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिल जाएगी। तो इस वेबसाइट के ऊपर हम क्लिक करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट इनकी कुछ इस तरह से लॉगिन हो जाएगी। इसके बाद आपको स्क्रॉल करना है, इंग्लिश और हिंदी जो भी भाषा आपको पसंद है उसके आप क्लिक करें। मैं इंग्लिश पे क्लिक कर देता हूं तो कुछ इस तरह का सिनेरियो आपके सामने आ जाएगा। और दूसरे नंबर पर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो online form group three sub engineer draftsman recruitment test है, तो आपको इसी के ऊपर जाना है। तो यहाँ पर देखिए रीमार्क लिखा हुआ है, एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है, कैसा भी आप कर सकते हैं। आप यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हैं और रीबुक के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं। तो दोनों चीज के माध्यम से हम जा सकते हैं। तो पहला आप यहाँ पर देखिए समूह थ्री के ऊपर आप पीडीएफ के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं और वहां पर जो डायरेक्टली क्लिक किए थे तो ये रहा नोटिफिकेशन, आप सेम ही नोटिफिकेशन है। तो इस नोटिफिकेशन में बहुत लंबा नोटिफिकेशन है तो मैं पूरा नहीं पढ़ने वाला हूँ यहाँ पर। हालांकि मैंने सारी चीज़ ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि फीस कितना लगेगा, किसके कौन सी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, जैसे जनरल ओबीसी वालों के लिए क्या लगेगा, ठीक है, और जनरल, जनरल अदर स्टेट के लिए क्या करेगा लगेगा, एससी एसटी ओबीसी के लिए कितना लगेगा, समय सारणी क्या है कि आप फॉर्म को कब से कब तक आप भर सकते हो, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। फोटोज़ आपकी जो लगेगी, कितने इमेज होनी चाहिए, कितने जीबी, सॉरी मैं जीबी बोल रहा हूँ, केबी एक्चुअली होती है, केबी कितने केबी की होनी चाहिए अपलोडिंग का, वो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दिया हो। तो फॉर्म को भरने से पहले ये नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ें और ये नोटिफिकेशन बहुत बहुत ही बड़ा है, इसलिए मैं इसको शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, आप लोग पढ़ लेना। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, कहीं भी समस्या होती है तो जी हाँ, वीडियो के नीचे कमेंट करें और सबसे पहले रिप्लाई पाने के लिए, सबसे तेज रिप्लाई पाने के लिए मेरे Twitter अकाउंट पर आप मुझे फॉलो करें और Twitter पर ट्वीट करें, मैं तुरंत आपको रिप्लाई करूंगा विद इन अ मिनट्स। तो ये रहा नोटिफिकेशन, इस नोटिफिकेशन को आप पढ़ लें अच्छे से। देखिए मैं इसको स्क्रॉल करके दिखाता हूँ, इसमें कितने पेजेस हैं, टोटल इकतालीस पेजेस हैं। इसमें फॉर्म वगैरह भी ऑफलाइन तरीके से दिया गया है, तो उस सारी चीज़ों को आप अच्छे से रीड कर लें। तो कुल मिला के मेरा जो बताने का मोटो था, ये यहाँ से ये नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन को आप अच्छे से रीड कर सकते हैं। तो ये रहा नोटिफिकेशन, मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ तो ऑफिशियल वेबसाइट हो गई, नोटिफिकेशन हो गया, जो कि आप यहाँ पर एडवर्टीजमेंट को भी क्लिक कर लीजिए। ये देख लेते हैं एडवर्टीजमेंट में क्या है। तो एडवर्टीजमेंट भी ये देखिए आपको दिखा रहा है, ये जो छोटा सा पेपर होता है, पेपर की जो कटिंग होती है वहां पर ये मिल गया है। आप इसको भी अगर रीड करना चाहें तो रीड कर सकते हैं। हालांकि ये व्हाट्सएप वगैरह पे शेयर करने के लिए होता है कि आप किसी को भी शेयर करके आप अपडेट कर दें, ठीक है। तो एडवर्टीजमेंट हो गया, रिबुक हो गया और यहाँ पर डायरेक्टली फॉर्म पर क्लिक करके आप नोटिफिकेशन वगैरह पढ़ लिए। अब फॉर्म को कैसे लॉगिन करेंगे, कैसे भरेंगे, तो यहाँ पर टॉप पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा online form, admit card, result. आपने यहाँ पर अपना खुद का एक पोर्टल बना लिया है, लॉगिन कर लिया, रजिस्ट्रेशन कर लिया, तो यहाँ पर पोर्टल बन जाएगा जिसमें एडमिट कार्ड, रिजल्ट वगैरह आप डाउनलोड फ्यूचर वगैरह फ्यूचर में कर सकते हैं। तो फॉर्म कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, तो यहाँ पर आइए चलते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है ऑनलाइन फॉर्म के ऊपर, तो कुछ इस तरह से सीनरी खुल जाएगा। आप देखिए समूह थ्री के अंतर्गत भर्ती परीक्षा 2020। अब आपको इस पीडीएफ के ऊपर क्लिक कर देना है तो डाउनलोड हो जाएगा। बाकी अगर फॉर्म भरना है तो उम्मीदवार प्रोफाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर क्लिक किए, जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो तीन चार ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर प्रोफाइल पंजीकरण फॉर्म है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अगर आपने इस वेबसाइट पर पहले कभी लॉगिन किया है और आपने कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो यस कर दीजिए, और नहीं किया है तो नो कर दीजिए। यस करने से क्या होगा कि आपको आपका यूजर नेम पासवर्ड मिलेगा, आप यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे और डायरेक्ट इस फॉर्म में एंट्री कर जाएंगे। फ्रेश मतलब पहली बार आपने अगर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया है तो आप यहाँ को नो करेंगे, जैसे ही नहीं करेंगे तो आपको ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर, जो सबसे बढ़िया इंपॉर्टेंट मोबाइल नंबर हो, आप यहाँ पर डाल दें और अपनी चलती हुई मेल आईडी डालें, प्लस कर दें यहाँ पर और ओटीपी डाल दें। तो जैसे ही ओटीपी क्लिक करेंगे तो आपके मेल आईडी पर और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी को यहीं पर अगला जो पेज आएगा वहां पर सबमिट कर देंगे। फिर क्या है कि आप अपना नाम, अपना एड्रेस, अपनी सारा क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ डाल के, सब कुछ अच्छे से फ्रेश करके, पैसे वगैरह पे करके आपको यूजर नेम और पासवर्ड मिल जाएगा। यूजर नेम पासवर्ड मिलने के बाद आपको क्या करना है, ऑनलाइन फॉर्म पर फिर से जाना है वेबसाइट पर, और ये फिर से जाना है यहाँ पर। और जैसे ही यहाँ पर आप जाएंगे पंजीकरण फॉर्म पर तो नया पेज जब से यहाँ पर आप आएंगे, यस हाँ मैं लॉगिन हूँ ऑलरेडी, तो यस आप यहाँ पर कर दीजिए। जैसे ही हाँ करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्रमांक आपका आ जाएगा, पासवर्ड आ जाएगा, प्लस करेंगे, लॉगिन करेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो इस पोर्टल पर आप लॉगिन हो जाएंगे और जो भी चीज़ आपको डाउनलोड करना है, फॉर्म वगैरह, एडमिट कार्ड वगैरह, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। इन केस अगर आपको कोई समस्या होता है तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, चूंकि इस फॉर्म को मुझे नहीं भरना इसलिए मैं नहीं भरूंगा। अदरवाइज अगर आपको समस्या होती है तो प्लीज़ मेरे Twitter अकाउंट से मुझे ट्वीट करें कि सर मेरा फॉर्म भरवा दें, सर मैं फॉर्म भर नहीं पा रहा हूं, या फिर वगैरह जो भी आपको प्रॉब्लम होती है आप मुझे शेयर करें, मैं आपको free of cost online remotely आपका फॉर्म भर के दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट। किसी भी साइबर कैफे में जाने की जरूरत नहीं है। तो अब मैं इसे बंद कर देता हूं और चलते हैं किंगक्रॉफ्ट वेबसाइट के ऊपर। तो मैंने इस वेबसाइट के ऊपर से माध्यम से आपको बताया, ऑफिशियल वेबसाइट बताया, नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करेंगे, लॉगिन कैसे करेंगे और रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। तो वही सारी चीजें मैंने यहाँ पर देखिए, इंपॉर्टेंट लिंक्स, अप्लाई कैसे करना है तो रजिस्ट्रेशन और लिंक के ऊपर कर दीजिए, नोटिफिकेशन के क्लिक कर दीजिए। जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली नोटिफिकेशन आप चले जाएंगे, आपको वेबसाइट के माध्यम से जाने की जरूरत नहीं है। ये रहा पूरा नोटिफिकेशन, आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, आपका वेबसाइट ऐसे ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो ये रीडायरेक्ट के लिए आपकी सुविधा के लिए। तो मैं फिर से बोल रहा हूं कि यहाँ जो लिखा हुआ है हिंदी में कि भैया आप एक बार फॉर्म को भरने से पहले नोटिफिकेशन जरूर पढ़ें, नहीं समझ में आता तो info at the rate kingcrof dot com पर मेल कर सकते हैं मुझे, और अगर आप Facebook वगैरह, Twitter वगैरह, Instagram वगैरह यूज करते हैं तो यहाँ पर भी मुझे फॉलो करके, मुझे ट्वीट वगैरह करके मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, चीज़ें पूछ सकते हैं। मैं टेलीग्राम ग्रुप पर भी हूँ, आप कॉल कर सकते हैं, टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे डायरेक्ट फेस टू फेस मुझसे बात कर सकते हैं अगर आपको कोई क्वेरी करना है तो। मेरा नाम अमित कुमार सिंह है, अधिक जानकारी के लिए अबाउट चेक कर लें। तो I think ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यस, चीज़ें क्लियर हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, किसी नई जॉब के साथ। तब तक के लिए bye bye and good night.